लांजी थाना अंतरगत एक ग्राम की तीस वर्षिय महिला ने रिपोर्ट दर्ज कराते हुए आरोप लगाया कि साधी का प्रलोबन देकर सुनिल ने सारीरिक संबंद बनाया आगे बताया कि दिसंबर 2020 में सामाजिक तलाख हो गया था जिससे वह अपने पती से अलग होकर अपने माता पिता के साथ रह रही है पिछले लगभग एक साल से उसकी बात मोबाईल से सुनिल पिता मुन्नालाल कालबेले 30 वर्ष दिघोरी निवासी से होती रहती थी 21 जनवरी 2021 को सुनिल कालबेले दिघोरी में उनके घर आया और मुझसे बोला कि वह उसे पसंद करता है और उसे साधी करना जाता है उसके साथ चलो इस प्रकार उसे सुनिल कालबेले साधी करने का प्रलोभन देकर अपने साथ जरीपट का जिला नाकपूर महराष्ट ले गया और वहाँ पर किराय के मकान बदल बदल कर रखा चार माहा तक उसके साथ जबर्दस्ती सारीरिक संबंद बनाते रहा उसके बाद साधी करने की बात कही तो वहाँ उसके साथ जगड़ा करने लगा और बोला वहाँ उसे साधी नहीं कर सकता और अगर यह बात किसी को बताई तो जान से मार देने की धमकी दिया उसके बाद सुनिल कालबेले ने उसे मई 2021 को बस में बिठाल कर दिघोरी भिजवा दिया दर के कारण यह बाद किसी को नहीं बताई उक्त महिला की सिकायत पर धारा 366, 376, 372, N, 506, 3, 1, W, 0, 3, 2, S, C, S, T, 1 के तहत अपरात पंजीबत कर विवेचना में लिया गया